सचदेवा न्यू पीटी कॉलेज की तत्वा धान में यहां अध्यानरत विद्यार्थियों के आत्म आकलन हेतु। इस शिंखला की नीट जैसी प्रत्युगिता परिक्षा की तयारी को लेकर आस्क दा एक्सपर्ट की ओनलाइन सेरिस आयजित की गई। डॉक्र माला चौधी अन्यू पीटी कॉलेज लगातार विद्यार्थियों को बहतर सिक्षा देकर उन्हें प्रत्युगिता परिक्षाओं के लिए तयार कर उनका भविश उज्वल बना रहा है और समय समय पर उनका आकलन भी किया जाता रहा है। इसी कड़ी में टेस्ट सीरीज के तहत आनलाइ आसक दा एक्सपर्ट मोटिवेशनल क्लास अजित की गई। यहां शिशुरोग प्रिशग्य वसाती सच्देवा क्लास से ही अध्यन कर चुकी और आज अपने लक्ष प्राप्त कर चुकी डॉक्र माला चौधरी ने ऑनलाइन जुडकर विद्यार्थियों से उनका उसावर् इस स्टेश शिंकला में बहतर अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों का सम्मान डॉक्र माला चौधरी वसाती सच्देवा न्यूपीटी कॉलेज की डारेक्टर चिरंजीव जैन ने किया विद्यार्थियों का उस्सा वर्धन कर उन्हीं प्रत्यूगी परिक्षा के लिए तैयारी को लेकर उचित चिप्ट देने शामिल डॉक्र माला चौधरी ने अपनी प्रतिक्रिया दी तो वहीं संस्थान की डिरेक्टर ने अपना उद्देश बताया सभी गुमेरा नमस्कार आज टेस्ट रंखिला का पहला टेस्ट है जिसका प्राइस रिस्ट्रिबिशन हो रहा है एक स्रंखिला हमने सुरू किये जिसमें की हर सप्ता हम कुछ ऐसे एक्सपर्ट जो हमारे पुराने चात्र हैं उनको लेकर आएंगे और वह बच्चों को बच्चों को जो उनके मन में हैं और इसी कड़ी में आज हमारी चात्रा 98 बैच की स्टूडेंट जन्होंने गौर्वर्मेंट मेडिकल कॉलेज सूरत से मभी बीएस की पढ़ाई की और इंडिया में सेलेक्शन मिला उनको डॉक्टर माला चौधरी जो अभी वर्तवान में स अभी काम कर रही है तो आज की कड़ी में आज मुक्यतिती के रूप में डॉक्टर माला चौधरी है और उन्होंने बच्चों को काफी अच्छे से मॉटिवेट किया और अपने समय की बात बताई कि उस समय और अभी में क्या अंतर है तो यह शंखला इसे चलती रहेगी इक अच्छे मुकाम कर रहे है बहुत अच्छा लगा एक्चोली क्या होता कि जिस मार्क से जो चल चुका है वो उस मार्क के बारे में ज्यादा बता सकता है यह प्रेशर जो इनमें आज है पचीस साल पहले माला में भी था और वो फील भी कर रही थी और बल्कि मुझे अभ पूरा पूरा सब्जेक्ट उसको जात है और इनको देखकर बच्चे काफी खुशते कि यह हमारी जैसे इसी संसान की छातर रही है जो कि आज रिजल्ट दे आज सहर को सेवाएं दे रही है एक अच्छा मुकाम है सहर में जी माडब मैं डॉक्टर माला चौद्री मैं पड़े हुए इसी जर्णी के थूख गए हुए है और हम इस चीज को बहुत अच्छे से सहमत सकते हैं कि बच्चों को कैसे डाउट्स हो रहे होंगे अभी क्या-क्या तक्लिफों का सामना करना पड़ रहा होगा उनको तो हमारे कार्य यह है कि उनका जर्णी को हम सिंपल कर सके और सरल कर सके और आस्ता एक्सपर्ट में जो भी क्वेरी बच्चों को चाहे एड्यूकेशनल एकेडमिक रेलेटेड हो या परसनल इशूज हो वो हमको अप्रोच कर सकते हैं और हम से राय ले सकते हैं एक मेंटर की तरह से हम उनका बेस्ट करने का कोशिश करेंगे हम ब हमारा कार्य यह है कि छोटी-छोटी जो प्रॉब्लम्स आ रही है इन अल्रेडी मोटिवेटेड बच्चों में वो हम स्वालब करते हैं और मैं शूर हूँ, कान्फिडेंट हूँ कि इस बार सश्टेवा का हमारा रिजल्ट बहुत अच्छा रहेगा हमारे बच्चे बहुत महनत कर रहे हैं, हमारे एक्सपर्ट्स, मेंटर्स भी सश्टेवा कोचिंग से बहुत अच्छी अपनी गाइडेंस प्रॉइड कर रहे हैं, मैं अगेन अपील करना चाहूंगी सारे बच्चों से कि अगर उनको आवशकता पढ़ती है उस पूरे जर्नी में, वो डेफिनेट जार्थियों ने भी इस टेस शिंखला के माध्यम से अनुभाव को मीडिया से साजा किया उनसे बात करके बहुत अच्छा लगा और बहुत अच्छा लगा था और कुछ भी जो बता रही थी वो और करने के लिए आगे बढ़ने के लिए बहुत ज्यादा इस्पीड देने क करने के लिए आगे पूस करने के लिए मैं बहुत अच्छा मोटिवेट करी और बहुत अच्छा लगा उनसे बात करके अनुभा बहुत अच्छा लगा हमें अगर कोई हमें हमारी सभलता के प्रती और उतेजित करने वाला हो तो यह हमारी नतरीक मनोबलता को और बढ़ाती तो ये इस Ask the Expert से हमें मनोबल में बढ़ोतरी हुई और हमें और अच्छा करने के लिए प्रेड़ना मिली। बहुत अच्छा लगा मैं कि वो भी हमारी जैसी थी, अब हमको भी उनके जैसे बनना है। कि अच्छा लगा मैं कि वो भी हमारी जैसे बनना है कि वो भी हमारी जैसे बनना है।